तो बेटा आज मैं आपको बताने वाला हूं three phase converter. Three phase converter के अंदर ना मैं तीन चीजें कवर करने वाला हूं, half wave, full wave, semi converter. ये तीन कन्वर्टर्स मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं, लेकिन एक बात पे ध्यान देना, यहां मेरा फोकस वेवफॉर्म नहीं रहने वाला है, वेवफॉर्म नहीं रहने वाला है, बल्कि मैं आपको यह बताऊंगा कि बिना वेवफॉर्म बनाए कैसे आप बिना वेवफॉर्म बनाए बेस्ट रिजल्ट निकाल सकते हो, कैसे बिना वेवफॉर्म बनाए थ्री फेज के सारे क्वेश्चन निपटा सकते हो। ठीक है, थ्री फेज के सारे क्वेश्चन आप बना सकते हो बिना एक भी वेवफॉर्म बनाए। ठीक है, चलो तो यार देखो सबसे पहले हाफ वेव पे आ रहे हैं। हाफ वेव में मैंने सबसे पहले उठाया अनकंट्रोल्ड rectifier, अनकंट्रोल्ड rectifier. अच्छा देखो एक बात और मेरे दिमाग में आई, एक बार मेरे, एक बात मेरे दिमाग में और आई कि यार एक रेजोल्यूशन तो और होना चाहिए, एक रेजोल्यूशन तो और होना चाहिए कि इस साल के अंदर ये चैनल पांच लाख सब्सक्राइबर पे पहुंचे। आप लोग ने देखो डबल तो कर दिए हैं सब्सक्राइबर, सत्तर अस्सी हजार से ऑलमोस्ट वन पॉइंट सिक्स लैक्स पे हम लोग आ गए हैं, लेकिन फाइव लैक्स होना चाहिए अगला टारगेट कि जब नेक्स्ट बर्थडे हो मेरा, जब नेक्स्ट हमारा न्यू ईयर हो, तो यहां पे फाइव लाख सब्सक्राइबर्स हमारे पास होने चाहिए। एक एक क्लास के अंदर दो सौ, तीन सौ, पांच सौ बच्चा बैठा होना चाहिए, तब कुछ बात बनेगी और तब कुछ मजा आएगा, तब ये रेवोल्यूशन और आगे जाएगा। इस चैनल पे पता है तीन हजार वीडियोस ऑलरेडी पूरे होने वाले हैं। तीन हजार वीडियो सिर्फ इलेक्ट्रिकल और ईसीई के, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल ईसीई के। ठीक है, चलो तो देखो इसको हम लोग कहते हैं three pulse converter. Three pulse क्यों होता है? क्योंकि तीन सौ साठ डिग्री में एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस की ना यहां तीन पल्सेस बनती हैं। अब यहां दो कनेक्शन होते हैं यार, कॉमन कैथोड माने देखो एक कैथोड टर्मिनल सबका साथ में कनेक्टेड है, तो यह है कॉमन कैथोड। और फिर देखो यहां पे सबका एनोड टर्मिनल कनेक्टेड है, तो यह है कॉमन एनोड। ये क्या है आपका बेटा? Common anode. तो दो तरह के rectifier हो सकते हैं, कॉमन कैथोड और कॉमन एनोड। अब ये डायोड से बने हैं, इसीलिए ये कहलाएगा अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड, ठीक है, अनकंट्रोल्ड कहलाएगा। अब यार देखो यहां पे फंडा क्या होता है ना, यहां पे हम रेफरेंस लेके चलते हैं, रेफरेंस लेके चलते हैं वी ए नॉट को। ये आपको याद रखना है, रेफरेंस इज वी ए ओ, यानी जो आपकी फेज वोल्टेज है, ए फेज का जो वोल्टेज है उसे रेफरेंस लेके चलना है V M P sine of omega T. अब देखो कॉमन कैथोड का फंडा क्या होता है यार, यहां पे क्या होता है, Phase having maximum voltage, maximum voltage will conduct. जिस किसी फेज में मैक्सिमम वोल्टेज होगी ना, वही फेज कंडक्ट करेगा और वही फेज बेटा आपको आउटपुट में मिलेगा, वही फेज बेटा आपको आउटपुट में मिलेगा। कॉमन एनोड में क्या होगा? Phase having minimum voltage would conduct. ठीक है, ये दोनों में देखना होता है, एक में आप देखते हो मैक्सिमम वोल्टेज और एक में आप देखते हो मिनिमम वोल्टेज। ठीक है, मैक्सिमम और मिनिमम। तो देखो यहाँ पे मैंने वेवफॉर्म भी दिखाई है। अगर कॉमन कैथोड की बात करें, देखो ये कॉमन कैथोड की वेवफॉर्म है, ठीक है, कॉमन कैथोड, इसमें आप देखो सबसे पहले आ गई वी ए ओ, ये आ गया वी ए ओ, फिर बेटा आ गया वी बी ओ, फिर आ गया आपका वी सी ओ। इस टाइप से चलता है। जो भी वोल्टेज मैक्सिमम होती है वही वोल्टेज आउटपुट पे आ जाती है। आप कहां से देखते हो मैक्सिमम? देखो यहां पे आपका 30 से लेके 150 तक एओ मैक्सिमम है, फिर 150 से 270 तक बीओ मैक्सिमम है, फिर 390 तक सीओ मैक्सिमम है। तो बेटा जो भी वोल्टेज मैक्सिमम है ना, वही वोल्टेज आपकी आउटपुट में आने वाली है। तो जब एओ की वैल्यू हाईएस्ट है तो एओ आएगा, जब बी की है तो बीओ, और जब सी की है तो सीओ। तो ये लिमिट्स आपको याद रखनी पड़ेंगी 30 और 150। ये भी अभी मैं बताता हूं याद कैसे की जाएंगी, इसका भी शॉर्टकट बताऊंगा। अब अगर रेजिस्टिव लोड की बात करें बेटा, तो जो वोल्टेज का ग्राफ है वही ग्राफ किसमें आ जाएगा? करंट में। रेजिस्टिव लोड में आप ये तो बहुत अच्छे से जानते हो कि सर वोल्टेज और करंट का ग्राफ सेम होता है, और हाईली इंडक्टिव लोड में आई नॉट कैसा आता है? कांस्टेंट। तो हाईली इंडक्टिव होगा तो it will be constant, and when it is a resistive load it will be same as the voltage. अब कॉमन एनोड की अगर बात करें तो कॉमन एनोड में आप क्या देखेंगे? That, that the minimum voltage conducts. देखो जैसे ये मिनिमम हुआ, फिर ये मिनिमम हुआ, फिर ये, फिर ये, इस टाइप से। तो ये आ गया आपके पास, ये आ गया बेटा आपके पास ग्राफ। तो कॉमन कैथोड में जो भी वोल्टेज का ग्राफ हाईएस्ट है that will appear at the output. In common anode whichever graph is the lowest that will appear at the output. अब देखो इसमें से ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन है? ज्यादा इंपॉर्टेंट है कॉमन कैथोड।
This is more important, याद रखना ये मोर इंपॉर्टेंट है। अब इसके अंदर आप क्या याद रखेंगे यार कि ये जो आपने बनाया ना वी ए ओ जो रेफरेंस माना है, ये कंडक्ट करता है 30 से लेके 150 तक। कहां से कहां तक भैया? 30 से 150। अब सर ये ऐसे कैसे याद रख लें यार 30 से 150, ये भी मैं बताता हूं। देखो ये कन्वर्टर 3 पल्स का है, 3 पल्स कन्वर्टर है, राइट। 3 पल्स कन्वर्टर का मतलब है कि each pulse is 120 degree duration, each pulse is 120 degree duration है ना, 120 डिग्री की है। तो इसीलिए बेटा जब आप ये लोगे ना 30 से 150, तो ये कैसे लोगे? एस 90 के अबाउट ना सिमेट्रिक ले लेना, 90 से 60 पहले और 90 से 60 बाद में। Take 90, take 60 before 90 degree and take 60 after 90 degree, ठीक है। इस वे से पढ़ने में नेट बहुत कंज्यूम होता है। अब कौशिक बेटा अगर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिल रही है तो एटलीस्ट आप इंटरनेट में तो इन्वेस्ट कर सकते हो मेरे बच्चे, इंटरनेट में तो इन्वेस्ट कर ही सकते हो थोड़ा सा। Up to here it is clear. Now see the period of the output waveform is 120 degree or 2 pi by 3 and the waveform is VMP sin omega t from 30 up to 150. ठीक है भाई, 30 से 150 तक यही है ना। अब देखो इंटीग्रेशन कितना इजी है, साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस, यानी कॉस 30 माइनस कॉस 150, तो दैट इज रूट थ्री। ये बन गया, ये बन गया भाई। ऐसे ही बेटा अगर आरएमएस निकालनी होती तो आरएमएस भी ऐसे ही निकल जाती। सोच के देखो ना कितना मजेदार चीज है। अगर मुझे 30 और 150 याद है तो मैं कुछ भी कर सकता हूं, समझ रहे हो। लो हो गया आरएमएस का भी इंतजाम, ठीक है, आरएमएस का भी इंतजाम हो गया भाई। तो that way we can calculate the average as well as the RMS value, the average as well as the RMS value. Is that clear? Is that clear? चलो अब देखो इसके बाद थ्री पल्स कन्वर्टर में अगर कंट्रोल्ड केस की बात करें, कंट्रोल्ड का मतलब we have replaced all the diodes by SCR. Okay, we have replaced diodes by SCR. Okay guys, तो नाउ यहां पे क्या होगा यार, जब एससीआर आ गया तो आप ये जानते हो कि फायरिंग एंगल का कॉन्सेप्ट आ गया, समझ रहे हो मेरी बात। यहां अब आप डायरेक्टली ये नहीं कहोगे 30 से 150 तक कंडक्शन होगा, यहां पे आप बात करेंगे about the firing angle alpha, कि भाई एससीआर है तो बिना फायरिंग एंगल के तो ये कंडक्शन नहीं देगा। तो हम क्या कह देते हैं यार, देखना ध्यान से, ये जो वी ए ओ अभी आपने लिखा था V M P sine of omega T, कि रेदर देन ये 30 से 150 जाए, ये अब जाएगा 30 प्लस अल्फा से 150 प्लस अल्फा। लेकिन मेरी एक बात पे ध्यान देना, आप लोग एक चीज जानते हो यार, अगर रेजिस्टिव लोड है तो आप ये जानते हो V naught can not be negative, ये बात जानते हो ना। ये मैंने आपको single phase, half wave, full wave दोनों में बताई है कि भाई वी नॉट नेगेटिव नहीं जा सकता। अगर बच्चे ऐसा है कि वी नॉट नेगेटिव नहीं जा सकता, तो जब कभी वी नॉट नेगेटिव जाने की कोशिश करेगा तो रेजिस्टिव लोड की वजह से वो पार्ट क्लिप हो जाएगा। अब देखो आपको पता है कि साइन ओमेगा टी आ रहा है, साइन ओमेगा टी आ रहा है 30 प्लस अल्फा से 150 plus alpha. Sine omega T, sine omega T बेटा कहां पे नेगेटिव होता है, 180 के आगे। साइन ओमेगा टी कहां पे नेगेटिव होता है, 180 के आगे। तो मैं ये कहूंगा sine omega T is less than zero for omega T greater than 180 degree. तो मैं यहां पे ये आपको बोलता हूं यार कि डिसकॉन्टिन्यूअस कंडक्शन बनेगा अगर साइन ओमेगा टी 180 के आगे गया। 180 के आगे गया मतलब कि 150 प्लस अल्फा ग्रेटर देन 180, यानी अल्फा ग्रेटर देन 30। बात कुछ पल्ले पड़ी, ये बात समझ में आई, ये बात समझ में आई अल्फा ग्रेटर देन 30 वाला फंडा कि बेटा अगर ये लिमिट 180 के आगे चली गई ना 150 प्लस अल्फा, तो 180 के आगे साइन नेगेटिव हो जाएगा और फिर रेजिस्टेंस उसे क्लिप कर देगा, उसे काट देगा, यानी for alpha greater than 30 you will get discontinuous conduction. What you will get is the discontinuous conduction. अब देखो यार, अब देखना यहां पे कि अल्फा जीरो पे तो डायोड वाली ही वेवफॉर्म आ गई। For alpha zero SCR will behave as diode, क्योंकि एससीआर और डायोड में फर्क ही क्या रह गया। लेकिन अब देखो जब आप अल्फा 30 रखते हो, when you keep alpha equal to 30, तब ये वेवफॉर्म कहां जाएगी, 60 से 180। 60 से 180 का मतलब है यार यहां से हम ट्रेस करना चालू करेंगे और ऐसे जाएगी। देखो यही बनाइए ना, 60 से 180, दिख रहा है? ये सेम ग्राफ मैंने नीचे बनाया है। अब ये थ्री पल्स कन्वर्टर है तो यही ग्राफ तीन बार रिपीट हो जाएगा, सिंपल है। आप ना देखो थ्री पल्स कन्वर्टर में एक पल्स बना लिया करो हमेशा, थ्री पल्स में एक पल्स बना लो, और कौन सी बना लो, वी ए ओ। फिर इसी को तीन बार रिपीट कर दोगे तो क्या बन जाएगा, आउटपुट का ग्राफ, आउटपुट का ग्राफ। फिर अल्फा 60 पे आ जाओ, अब 60 पे आ गए तो ये जाएगा 90 से 210। 90 से 210 का मतलब है मेरे बच्चे यहां से लेके यहां तक। लेकिन अगर रेजिस्टिव लोड है तो बेटा नेगेटिव तो जाने नहीं देगा। तो देखो रेजिस्टिव लोड ने क्या किया, यहां से जो नीचे जाता ना ये वाला पोर्शन क्लिप कर दिया। समझ आया? 180 के आगे वाला पोर्शन जो नीचे जाता उसने क्लिप कर दिया, फिर इसी को आपने तीन बार रिपीट करा दिया। लेकिन बेटा अगर हाईली इंडक्टिव लोड होता, हाईली इंडक्टिव लोड होता तो वहां नेगेटिव अलाउड होता, वहां पे नेगेटिव अलाउड होता। ये नेगेटिव अलाउड कहां पे नहीं है, that is in case of R load या फिर R L load plus freewheeling diode. आप बहुत अच्छे से जानते हो कि R L plus freewheeling diode और आर लोड दोनों का बिहेवियर एकदम एक जैसा होता है, तो दोनों में ही negative part of the waveform is not allowed. तो मुझे बताओ यहां तक चमकी कहानी, यहां तक चमका के नहीं चमका, जल्दी बताओ। बहुत बड़ी बड़ी बातें मैंने आपको बता दी हैं, जैसे वीएओ की लिमिट बता दी है, फिर मैंने ये बता दिया डिसकॉन्टिन्यूअस कंडक्शन कहां पे आएगा। लेकिन अगर आपको ये सब बातें कॉमन सेंस लग रही है, ये सब बातें ऐसी लग रही है कि यार ये तो बहुत सही बात बता रहे हैं सर, ये तो होना ही चाहिए, बहुत नॉर्मल बात है, तो फिर बेटा आपको एक्चुअल में समझ आ गया ये टॉपिक। समझ रहे हो मेरी बात? जब चीजें आपको ऐसी लगने लगे ना कि ये तो ऑब्वियस है, ये तो ट्रिवियल है, तो that means you actually understand that concept. और जब तक चीजें ऐसी लगेंगी ना यार पता नहीं क्या हो रहा है, कैसे इसको याद रखेंगे, अगर ये फीलिंग आएगी that means you have not understood it yet.
तो यार देखो, अब मेरा रेक्टिफायर्स के ऊपर या power electronics पे ऐसा कमांड है कि ये सब बातें आप मेरे से कभी भी डिस्कस कर लो, आई एम ऑलवेज रेडी, क्योंकि this is very very normal, this is very very normal कि साइन जब नेगेटिव जाएगा तो रेजिस्टिव लोड उसे क्लिप कर देगा। साइन नेगेटिव 180 के आगे जाता है तो मैंने रख दिया 150 प्लस अल्फा ग्रेटर देन 180। तो अब देखो यहां पे आपको क्या पता है यार कि ये जो ग्राफ है ये कहां से कहां तक चलता है। तो देखो यहां पे ना यार दो केसेस बन सकते हैं। पहला तो एक बन सकता है कॉन्टिन्यूअस कंडक्शन। कॉन्टिन्यूअस कंडक्शन दो सूरतों में आ सकता है, या तो हाईली इंडक्टिव लोड हो या फिर R load but alpha less than equal to 30। आपको ये पता है ना, आर लोड में 30 डिग्री के ऊपर जाते ही डिसकॉन्टिन्यूअस हो जाता है। तो दो चीजें हो सकती हैं, हाईली इंडक्टिव लोड में तो हर अल्फा चलेगा और आर लोड में alpha less than equal to 30। तो यहां देखो, अगर मैं आपसे पूछ लेता बेटा मुझे बता दो वी नॉट एवरेज, कुछ भी याद नहीं करना, two pi by three thirty plus alpha से V M P sine omega T D omega T, और ये वैल्यू ना आपकी कितनी आती है, ये आती है three V M L by two pi cos alpha, three V M L by two pi cos alpha. और देखो आर एम एस भी निकाल दोगे ऐसे ही, ठीक है। आर एम एस तो मैंने आपको बोला ही है ना, याद करना ही नहीं है। और देखो एग्जाम में, एग्जाम में आपको क्या करना है, एग्जाम में ना आप यहां डायरेक्टली लिमिट्स डालना। गुरजीत बेटा अभी तो बताया, अभी तो बताया ये 30 प्लस अल्फा से 150 प्लस अल्फा आ रहा है। देखो आपने ये देखा कि कॉमन कैथोड के अंदर ए ओ वाला ग्राफ मैक्सिमम होता है, ए ओ वाला ग्राफ मैक्सिमम होता है 30 से 150, 30 से 150। देखो सबके सवालों का जवाब दे रहा हूं, 30 से 150 मैक्सिमम होता है, यानी वहां पे आती है फॉरवर्ड बायसिंग, समझ रहे हो। ये जो थायरिस्टर है ना, ये फॉरवर्ड बायस होता है, मैं लिख देता हूं forward bias when V A O is maximum. अब वी ए ओ मैक्सिमम कब होता है? 30 से लेके 150। अब फायरिंग एंगल आप कहां से लेते हो? आप लेते हो फॉरवर्ड बायसिंग के बाद। फॉरवर्ड बायसिंग के बाद आप फायरिंग एंगल लेते हो, इसीलिए अल्फा 30 के बाद आया तो हमें लेना पड़ा 30 प्लस अल्फा। अब क्लियर है भाई गुरजीत? अब क्लियर है? अब दूसरा आपका डाउट है कि वीएमपी से वीएमएल कैसे आ गया। यार यहां ना एक रूट थ्री बनता है, देखो जैसे यहां बना था, ये बना था ना रूट थ्री, तो ये थ्री वीएमएल बाय पाई हो जाता। ये वीएमएल क्या होता है? It is root three V M P, यानी फेज से क्या बन गया? लाइन। क्लियर है? तो वही चीज यहां पे हो रही है। अब देखो दूसरा केस हो सकता है मेरे भाई डिसकॉन्टिन्यूअस कंडक्शन का, हो सकता है ना। ये कब होता है? Alpha greater than 30 for R load, alpha greater than 30 but for R load. अब इसके अंदर यार वी नॉट एवरेज जब निकालोगे तो आप ये जानते हो कि आप 180 के ऊपर नहीं जा सकते। अल्फा 30 से बड़ा है तो लिमिट आपको लेनी पड़ेगी 30 प्लस अल्फा से 180। क्या लेनी पड़ेगी? 30 प्लस अल्फा से 180। 180 के आगे आपका ग्राफ ही नहीं जाना है। और वी नॉट आर एम एस की अगर बात करें तो यहां भी सेम चीज करोगे यार, 30 प्लस अल्फा से 180 VMP square sine square omega T D omega T. ठीक है, तो ये हो जाएगा। ये बात क्लियर है? ये क्लियर हो गया भाई सब लोगों को कि आपको 180 पे रुकना पड़ेगा, क्योंकि जब 150 प्लस अल्फा 180 के आगे जाता है तो साइन ओमेगा टी नेगेटिव होने लगता है। अब जो आपका यार रेजिस्टेंस है that can not allow the negative output, तो वो 180 पे इसे रोक देता है, 180 पे इसे रोक देता है। तो बेसिकली बेटा इतनी सी बात है जो कि आपको याद रख के जानी है एग्जाम के अंदर, सिर्फ इतनी सी बात है थ्री फेज हाफ वेव के अंदर। और पता है हाफ वेव पे ज्यादातर क्वेश्चन यार रेजिस्टिव लोड के आते हैं, उसका रीजन क्या है, वो रेजिस्टिव लोड में ना पावर पूछ लेगा। अब आपको पता है रेजिस्टेंस में पावर के लिए आरएमएस वैल्यू का यूज होता है, तो वहां ना आपको ये वी नॉट आरएमएस निकालना पड़ जाएगा, और रेजिस्टेंस के अंदर पावर क्या हो जाएगी फिर V naught R M S square by R. अब ये मत कहना sir three V square by R होना चाहिए था क्योंकि थ्री फेज है। बेटा आउटपुट डीसी है, डीसी में सिंगल फेज थ्री फेज का फंडा नहीं होता।
ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आ जाओ भाई three phase full wave rectifier यानी कि सिक्स पल्स कन्वर्टर पे। Six pulse converter, six pulse converter नाम से ही आपको क्या समझा रहा है कि यार यहां पे छह पल्सेस बनेंगी और हर पल्स बेटा बनेगी सिक्सटी सिक्सटी डिग्री की। तो यहां पे क्या होता है, six pulses each of sixty degree duration. अब देखो जैसे हाफ वेव में आपने वी ए ओ को रेफरेंस लिया था, जैसे आपने वी ए ओ को रेफरेंस लिया था, फुल वेव के अंदर आप रेफरेंस लेते हो बेटा लाइन वोल्टेज का। किसका लेते हो? लाइन वोल्टेज का। तो आप वी ए बी को रेफरेंस लेके चलते हैं, V M L sine omega T, V B C को V M L sine omega T minus one twenty और वी सी ए को V M L sine omega T plus one twenty, इस टाइप से। तो आप रेफरेंस किसे ले रहे हो बेटा? वी ए बी को। अब देखो जैसे मैंने आपको हाफ वेव के अंदर बताया कि वहां 120 डिग्री का ड्यूरेशन था, 120 का ड्यूरेशन था, तो आपने 90 से पहले 60 डिग्री ले लिया और 90 के बाद में भी ले लिया 60 डिग्री। साकेत सर कब से पढ़ाएंगे बेटा? पढ़ा तो रहे हैं रोज ढाई बजे, और कैसे पढ़ाएंगे बताओ? साकेत सर डेली ढाई बजे पढ़ाते तो हैं आप लोगों को, कम्युनिकेशन ले रहे हैं। अब देखो हम यहां पे बात करेंगे वी ए बी की। आपको बस ये याद रखना होता है जो रेफरेंस वेवफॉर्म है ना वो कहां से कहां तक करेगी। आपने जब 120 की पल्स थी तो ये बोला 90 माइनस सिक्सटी से 90 प्लस 60, तो बेटा ऐसे यहां 60 डिग्री की पल्स है तो आप क्या बोलोगे, 90 माइनस थर्टी से 90 प्लस 30, ठीक है, यानी 60 डिग्री से 120 डिग्री। लेकिन हम ये भी तो बात जानते हैं बेटा कि यहां पे डायोड नहीं एससीआर है, यहां डायोड नहीं एससीआर है। Due to SCR conduction can only start Conduction can only start after, after gate pulse is applied, after gate pulse is applied. इसीलिए बेटा ये जो वी ए बी वाली वेवफॉर्म है ना, V M L sine omega T, ये आती कहां से कहां तक है? 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा। कहां से कहां तक आती है बेटा? 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा। अब आप फिर से वही बात कहेंगे कि सर अगर यहां रेजिस्टिव लोड होता, अगर यहां रेजिस्टिव लोड होता तो वो वोल्टेज को नेगेटिव नहीं जाने देता। Resistive load will not allow the voltage to be negative. ठीक है, R load does not allow V naught to become negative. ठीक है, तो V naught negative कब जाएगा बेटा? V naught negative कब जाएगा? कि जब साइन ओमेगा टी, जब साइन ओमेगा टी 180 के आगे जाए। इसमें ग्राफ से कंडक्शन याद रख सकते हैं, जैसे इन्वर्टर्स में किया था। इन्वर्टर्स में कौन सा ग्राफ से कंडक्शन याद किया था मेरे भाई? यहां कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है अमन। एक 30 प्लस अल्फा से 150 प्लस अल्फा है half wave, full wave 60 plus alpha से 120 प्लस अल्फा है। भूल भी गए तो ये याद रख लो 90 के अबाउट सिमेट्रिक होता है, 90 के अबाउट सिमेट्रिक होता है। तो आप जानते हो अगर 120 का पल्स है तो 90 माइनस 60 से 90 प्लस 60, और 60 डिग्री का पल्स है तो 90 माइनस 30 से 90 प्लस 30। इसमें तो कुछ ऐसा है ही नहीं जो कि आप लोग याद ना रख पाओ। अब देखो हम क्या कहेंगे कि साइन ओमेगा टी नेगेटिव कब बनता है? जब ओमेगा टी 180 से बड़ा हो जाए भाई। और ऐसा कब होगा? जब 120 प्लस अल्फा 180 के आगे जाए। यानी इसकी अपर लिमिट अगर 180 के आगे निकल गई तो कहीं ना कहीं ग्राफ नेगेटिव हो जाएगा। तो अल्फा ग्रेटर देन 60 डिग्री। तो इससे हम क्या समझे यार कि बेटा डिसकॉन्टिन्यूअस कंडक्शन आ जाता है अगर, अगर हमारा अल्फा ग्रेटर देन 60 डिग्री हो फॉर आर लोड। जैसे वहां 30 की बाउंड्री थी ना बेटा, यहां 60 की बाउंड्री है। जैसे हाफ वेव rectifier में 30 डिग्री की बाउंड्री थी, यहां 60 डिग्री की है। तो मुझे बताओ ये बातें सब लोगों को चमक रही हैं या नहीं? मुझे बस इतना सोच के बताओ, क्या ये मेथड इजी लग रहा है क्वेश्चन बनाने के लिए?
क्या ये मेथड इजी लग रहा है बेटा क्वेश्चन बनाने के लिए कि अगर हमें कंडक्शन पता है कि कौन सी वेवफॉर्म या रेफरेंस वेवफॉर्म किस एंगल से किस एंगल तक आएगी, तो हम एवरेज और आरएमएस हर चीज निकाल सकते हैं, है ना? ये इजी लग रहा है क्योंकि थ्री फेज का ग्राफ बेटा इतना इजीली नहीं बनता है कि एग्जाम के अंदर जहाँ आपके पास दो से ढाई मिनट में क्वेश्चन क्रैक करना है कि वहाँ आप ग्राफ भी ड्रॉ कर लो और वहाँ आप वेवफॉर्म से आराम से फुर्सत से आंसर निकालो। ऐसा करने में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लग जाएँगे। अमन यार देखो इसके अंदर वैसे तो कोई और लोड नहीं आता है, बट आ भी जाएगा तो मैं मानता हूँ आप लोग टैकल कर सकते हो क्योंकि आप लोड का नेचर जानते हो। जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, अगर मान लो, अगर मान लो आर ई लोड आ जाता, वैसे तो मैं डिस्कशन से भटक रहा हूँ फिर भी चलो दो मिनट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। मान लो आर ई लोड आ जाता तो पहले मैं थीटा निकाल लेता वीएबी की मदद से। कैसे? Sine inverse E by V M L, sine inverse E by V M L. अब मैं कहता आर ई लोड कंडक्शन देगा थीटा से पाई माइनस थीटा, लेकिन ये कह रहा है सिक्सटी प्लस अल्फा से वन ट्वेंटी प्लस अल्फा, दोनों लिमिट का इंटरसेक्शन ले लो, दोनों लिमिट का इंटरसेक्शन ले लो। एक तो सिक्सटी प्लस अल्फा से वन ट्वेंटी प्लस अल्फा है, एक थीटा से वन एट्टी माइनस थीटा, दोनों का इंटरसेक्शन ले लो, उसमें इंटीग्रेट कर दो, खत्म खत्म, बस इतना ही तो है। समझ गए? समझ में आया? तो बेटा और क्या ही लोड बन सकता है? आरएल करा रहा हूँ, आर करा रहा हूँ, फ्री व्हीलिंग डायोड में सेमी कन्वर्टर बन जाएगा, बचा क्या? आर ई और आरएल ई, इससे ज्यादा तो कुछ बचा ही नहीं। ठीक है, तो इतना घबराओ मत। देखो आज तक तो आर ई लोड आया नहीं है कभी, और आरएलई में भी मैंने आपको एक चीज बताई है, RLE load with high inductance, RLE load with high inductance behaves as a RL load. Arnab बेटा power electronics के शॉर्ट नोट्स डेली बेसिस पे डल तो रहे हैं टेलीग्राम चैनल पे, जाके देखो तो सही। चल अब देखो मैंने यहाँ ना वेवफॉर्म बना दिए, जैसे अल्फा इक्वल टू थर्टी की बात करें तो अल्फा थर्टी का मतलब है कि जो वीएबी है हमारा वो जाएगा नाइंटी से वन फिफ्टी। तो देखो ये रहा वीएबी, ये नाइंटी पे मैक्सिमम है, फिर ये वन फिफ्टी पे जा रहा है। और ये आपका सप्लाई का, ये सप्लाई करंट आएगा बेटा, ये सप्लाई करंट है। देखो जब वी ए बी और वी ए सी आ रहा है तो करंट ए वाले फेज से एंटर हो रहा है, और जब बेटा बी ए और सी ए आ रहा है, जब ए वाले फेज से करंट लीव हो रहा है। जैसे कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि मान लो आउटपुट में आता है वी एक्स वाई, मैं कह रहा हूँ एक्स और वाई कुछ भी है, वी एक्स वाई, इसका मतलब है करंट एक्स टर्मिनल से एंटर करके वाई टर्मिनल से लीव करता है। ध्यान से सुनना, जब कभी आउटपुट में आ जाए वी एक्स वाई तो करंट एक्स से एंटर करके वाई से लीव करता है। अब बेटा अगर ऐसा हो रहा है तो ए बी ए सी का क्या मतलब है? ए से एंटर कर रहा है। बी ए और सी ए का क्या मतलब है? ए से लीव कर रहा है। तो ए से एंटर किया तो आई नॉट और ए से लीव किया तो माइनस आई नॉट. ए से एंटर करेगा तो आई नॉट, लीव करेगा तो माइनस आई नॉट. 60 60 के हिसाब से आई नॉट आया 120 के लिए और माइनस आई नॉट भी आया 120 के लिए, ठीक है। आई नॉट भी आया 120 के लिए बेटा और माइनस आई नॉट भी आपका आ रहा है 120 के लिए, और दोनों के बीच में 60 डिग्री का गैप है। अब यहां पे ये आता है थायरिस्टर का वोल्टेज VT1। ये क्या है? ये है थायरिस्टर का वोल्टेज। जब हम थायरिस्टर का वोल्टेज प्लॉट करते हैं तो हम ये देखते हैं कितनी देर तक नेगेटिव रहा है, क्योंकि जितनी देर तक बेटा ये नेगेटिव रहेगा वहां से मिल जाता है सर्किट टर्न ऑफ टाइम। और सर्किट टर्न ऑफ टाइम का फॉर्मूला यहां पे लिखा है 240 माइनस अल्फा बाय ओमेगा। अभी ये मैं आपको समराइज करके याद भी कराऊंगा सारे फॉर्मूले, डोंट वरी अबाउट इट, ये मैं आपको याद कराने वाला हूं। अब 60 डिग्री पे आ जाओ। 60 डिग्री पे क्या होगा बेटा, ये जो वी ए बी है 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा, यानी 120 से 180 जाएगा। 120 से 180 जाएगा तो 180 पे तो जीरो होगा ना, तो देखो जीरो को टच कर रहा है ना, तो ये वी ए बी जा रहा है 120 से 180। फिर से देखो जहां वी ए बी और वी ए सी हैं यहां पे आई नॉट आ रहा है, और फिर जहां वी बी ए और वी सी ए हैं तो वहां पे माइनस आई नॉट आ रहा है। तो 120 डिग्री के लिए पॉजिटिव करंट आता है और 120 डिग्री के लिए नेगेटिव करंट आता है। और फिर से हमने इसका ग्राफ प्लॉट कर लिया किसका, VT1 का, तो ये वेवफॉर्म यहां पे नेगेटिव है, तो यहां से सर्किट टर्न ऑफ टाइम आता है 240 minus alpha by omega. Circuit turn off time बेटा एक थायरिस्टर के लिए ही निकाला जाता है, मतलब हर थायरिस्टर का सर्किट टर्न ऑफ टाइम निकाला जाता है, दो का एक साथ नहीं होता। तो जैसे मैंने सर्किट टर्न ऑफ टाइम लिख दिया 240 माइनस अल्फा बाय ओमेगा, तो it is valid for all the 6 SCR, 6 के 6 एससीआर के लिए एप्लीकेबल है। अब देखो यहां पे देन अगेन यार आपके पास दो ऑप्शन हो सकते हैं, कॉन्टिन्यूअस कंडक्शन, जिसका कि क्या मतलब है, इसका मतलब है बेटा या तो हाईली इंडक्टिव लोड है ना, इसमें तो कोई भी अल्फा चलेगा। या फिर दूसरा होगा आर लोड, आर लोड में क्या होगा, alpha less than equal to 60। अब इस केस में आपको क्या ध्यान देना है कि वीएबी जो है वो चलता है 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा तक। अब यहां आप वी नॉट एवरेज कैसे निकालते हो, यहां देखो साइकिल है 60 डिग्री की, तो आप डिवाइड करेंगे पाई बाय थ्री से, फिर इंटीग्रेशन होगा 60 प्लस अल्फा से 120 plus alpha V M L sine omega T D omega T. तो बेटा ये आ जाता है three V M L by pi cos alpha, ठीक है। ये देखो आरएमएस के लिए हो जाएगा। सोचो ना कितना इजी तो सारा प्रोसेस है। और यहां तो बेटा मेरे लिए तो अल्फा वेरिएबल है, एग्जाम में आपको गिवन रहेगा, आपको एग्जाम के अंदर गिवन रहेगा, वहां तो आप अल्फा डाल के लिमिट्स पुट करना सीधे। अब डिसकंटिन्यूअस कंडक्शन कब होगा, when alpha is greater than, uh, 60 degree for R load. अब आप यहां पे क्या कहोगे, जो वीएबी है ये 180 तक ही जाएगा, 180 के आगे नहीं जाएगा। तो देखो यहां से वी नॉट एवरेज का फंडा बदल जाएगा। सोच के देखो कहीं से हमें वेवफॉर्म की जरूरत पड़ रही है क्या? यही तो बेटा थ्री फेज की खास बात है कि आपको वेवफॉर्म की जरूरत नहीं पड़ती, आप लोग कॉमन सेंस से बहुत कुछ कर सकते हो। लेकिन एग्जाम में अगर कॉलेज वाले मेथड लेके जाओगे ना कि वेवफॉर्म बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तो बेटा आंसर नहीं आने का। फिर आप लोग सेकंड्स में सॉल्व कर सकते हो power electronics का सवाल, अगर सही स्ट्रेटेजी से जाओगे। लो ये बन गया भाई।
बेटा थ्री फेज क्या किसी में भी आरएमएस मेमोराइज करना ही नहीं है प्रभात। अगर आपने मेरे पिछले दो वीडियो देखे हैं रेक्टिफायर से रिलेटेड तो आप ये समझ चुके होंगे कि फॉर्मूला कहीं भी मेमोराइज नहीं करना, क्या-क्या फॉर्मूले मेमोराइज करने हैं वो मैं बताता चल रहा हूं, वो मैं बताता चल रहा हूं बेटा बहुत बढ़िया तरीके से। अब देखो यहां पे क्या-क्या याद रखना है, यहां मेमोराइज करके जाओगे हाईली इंडक्टिव लोड का केस, जिसमें डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। फर्स्ट चीज वी नॉट, ये फॉर्मूला आपको याद करना है, ऐसे याद कर लेना, तीन फेज में तीन ही वायर होती है तो थ्री आएगा बाहर। सेकंड सप्लाई आरएमएस, अभी मैंने आपको दिखाया 120 पॉजिटिव 120 नेगेटिव, तो टोटल 240 के लिए करंट आता है आउट ऑफ 360। अभी दिखाया था ना मैंने जब ए बी ए सी और बी ए सी ए का सिग्निफिकेंस समझाया था, I naught root two by three. तीसरा फंडामेंटल आरएमएस, देखना अब आपने क्या याद किया था सिंगल फेज में, ये याद किया था ना सिंगल फेज में, यहां पे आप कॉस पाई बाय सिक्स और ले लो, थ्री फेज में कॉस थर्टी और ले लेना, तो रूट थ्री बाय टू, ठीक है। फिर चौथा, आपने सिंगल फेज फुल कन्वर्टर में भी एफडीएफ याद किया था कॉस अल्फा। तो देखो ये चार पैरामीटर आपको याद रखने हैं, ये चार पैरामीटर आपको याद रखने हैं। अब इनसे ना अलग-अलग पैरामीटर डिराइव हो सकते हैं, जैसे मैं आपको बताऊं, जी जी है I S one by I S, ये आएगा three by pi point nine five, ठीक है। ये नहीं भी याद रहेगा तो भी चलेगा। टी एच डी ये आ गया, इनपुट पावर फैक्टर, देख रहे हो। और क्या याद रख सकते हो, देखो जो याद रखना है ना वो मैं पर्पल में लिखता जा रहा हूं। थायरिस्टर का कंडक्शन एंगल 120 डिग्री, क्योंकि इसकी मदद से आप क्या निकालोगे, आईटी एवरेज और आईटी आरएमएस, ये दोनों चीजें निकालोगे। सर्किट टर्न ऑफ टाइम याद रखना, alpha less than equal to 60, और बेटा ये जो है ना, ये हर थ्री फेज कन्वर्टर पे चलता है, ऑल कन्वर्टर्स पे ये एप्लीकेबल है फॉर्मूला। वी नॉट में अपॉन में टू पाई होगा बेटा, टू पाई नहीं होगा। कहां पे होगा टू पाई बताओ? सिक्सटी डिग्री की साइकिल है ना, तो सिक्सटी डिग्री की साइकिल में क्या रखोगे? Pi by three, six pulse converter है ना। This is applicable for all three phase converter. All से मेरा क्या मतलब है? Half wave, full converter, semi converter, ये सब जगह चलेगा यही फॉर्मूला। तो देखो ओवरऑल याद कितने पड़-, करने पड़े, चार और दो छह फॉर्मूले, चार और दो छह फॉर्मूले। और एक ये याद रख सकते हो कि alpha equal to sixty degree is the boundary, और वो तो मैंने आपको बताया ही है ना कि ये तो याद करना ही है सिक्सटी प्लस अल्फा से वन ट्वेंटी प्लस अल्फा। तो यहां से ना वेवफॉर्म की सारी मेहनत बच जाती है अगर इतनी बात किसी भी स्टूडेंट को पता है, कोई वेवफॉर्म बनानी ही नहीं पड़ेगी। अब इसका क्वेश्चन ट्राई करो यार, इसका क्वेश्चन ट्राई करो। अभी ये वाला रहने दो, ये वाला Source Inductance का आ गया, अगला ट्राई करो, फिर ये वही चीज है। हम्म, ये वाला ट्राई करो। पहले के दोनों क्वेश्चन ना Source Inductance के हैं, तो उनको जाने दो, उनको मैं लास्ट में वापस आके कराऊंगा, ठीक है। लास्ट में वापस लौटेंगे और उन क्वेश्चंस को भी पेलेंगे। चलो पहले ये वाला कर दो यार। A three phase fully controlled converter charges a battery. Battery का ईएमएफ और रेजिस्टेंस दिया है, चार्जिंग करंट दिया है। अगर पावर जारी है डीसी से एसी, डीसी से एसी का मेरे बच्चे क्या मतलब है? ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया था। इसका मतलब है लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर। मैंने बताया था ना रेक्टिफायर को इन्वर्टर की तरह भी चला सकते हो, तो that is line commutated inverter. चलो बनाओ अब, जल्दी से बनाओ भाई इस क्वेश्चन को आप सभी लोग। चलिए come on everybody, come on come on come on everyone. Thank you Sidhu. अगर बेटा फुल रिवाइज हो रहा है, मैं यहां पे आप लोगों को वही चीजें बताने की कोशिश कर रहा हूं जिनसे कि आप एग्जाम के अंदर क्वेश्चन क्रैक कर दो। तो देखो उम्मीद बैच का एक मोटिव ही यही है कि आपके क्वेश्चन बन जाएं एग्जाम में जाके। आप में से ज्यादातर लोग 50 से ज्यादा मार्क्स ले आए, कुछ लोग 70 80 के ऊपर ले आए, वो हम लोगों का एम है, ठीक है। यहां बेटा मैं चाहूं तो डिटेल में जा सकता हूं, बट देन 35 डेज में कंप्लीट सिलेबस नहीं हो पाएगा। और अब तो 35 भी कहां, हमारे पास 30 डेज बचे हैं, ओनली 30 डेज वी हैव, जिसमें कि मुझे आपके सारे सब्जेक्ट खींचने हैं।
अभी देखो मेरा power electronics की तीन क्लास बची है, तीन क्लास में हम डन कर देंगे, तीन क्लास में चॉपर और इन्वर्टर निपटा के खत्म कर देंगे। बेटा मेरा कोई अफेयर नहीं चल रहा बेटा अरिंदम, मेरा कोई अफेयर नहीं है, मैं शादीशुदा आदमी हूं, कैसी बात कर रहे हो। चलो रजनीश ने दे दिया आंसर, भाई रजनीश डेली सबसे पहले आंसर दे रहा है, बाकी लोग क्या कर रहे हैं अभी। चलो मैं आपको बताता हूं इसमें क्या होता है। देखो जब कभी आपके पास लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर आ जाए ना, तो बात को समझना कि यहां पे क्या होता है, बैटरी को ना उल्टा लगा दिया जाता है, बैटरी को उल्टा लगा दिया जाता है। तो बैटरी को उल्टा लगाते हैं तो आई नॉट ऐसे आता है। बैटरी को उल्टा क्यों लगाते हैं यार? ताकि बैटरी करंट डिलीवर करे और पावर डिलीवर करे, तभी तो पावर डीसी से एसी जाएगी, ठीक है। तो बैटरी उल्टा लगाए जाने की वजह से minus E plus I naught R, अब माइनस ई का मतलब हुआ minus two hundred minus one seventy, और ये हो गया three V M L by pi cos alpha, ठीक है, three V M L by pi cos alpha. Signal का Crash Course यार विशाल सर लेने वाले हैं, विशाल सर सिग्नल और मैथ्स डील करने वाले हैं आप लोगों के लिए। यहां से अल्फा आ गया one zero eight point three four, खत्म क्वेश्चन, ठीक है। बस लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर में यार ये याद रखना है कि आपको ना बैटरी उल्टी लगानी है, बैटरी आप लोगों को उल्टा लगाना है, क्लियर है, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। बैटरी अपोजिट लगाई जाएगी बेटा, बैटरी अपोजिट लगनी चाहिए। मुझे लग रहा है काफी बच्चों ने यही गलती की है इस क्वेश्चन में। चलो अगला बनाओ। देखो यहां, यहां पे भी बेटा यही है कि एनर्जी आप डिलीवर कर रहे हो डीसी से एसी, ध्यान से देखना, for the purpose of delivering energy, तो लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर ना वर्ड कोई यूज नहीं करेगा, आप ही को पहचानना है एनर्जी के फ्लो से। चलो जल्दी से बना दो, फिर सेमी कन्वर्टर कराऊंगा, Source Inductance कराऊंगा और आज इस रेक्टिफायर पे फुल स्टॉप लगा देंगे सिर्फ तीन लेक्चर्स के अंदर।
आपको देखो ये तो समझ आ गया होगा कि हमारी सारी फैकल्टी ऑलराउंडर है। डिटेल में अगर बात करें तो बेटा यही सब्जेक्ट 70-70 घंटे भी चला जाता है, और कंसाइज में बात करें तो यार 15 घंटे में भी फिनिश हो जाता है। तो यानी देखो ये जो Crash Course है ना, आपको ये, ये सिखाएगा कि भले ही कितना भी डिटेल में आप पढ़ लो, कितना भी कंटेंट एब्जॉर्ब कर लो, लेकिन एग्जाम में सिर्फ उसके कुछ पॉइंट्स हमें कैरी करना है। हमें एग्जाम में वो पूरा नॉलेज का घड़ा नहीं लेके जाना है, सिर्फ उसके कुछ सम पॉइंट्स हमें लेके चलने हैं, बस ये ध्यान रखना है। और बच्चों मैंने आपको बता दिया, अगर इलेक्ट्रिकल जंक्शन के जैसे ही आप लोग 10,000 सब्सक्राइबर करवाते हो, we are going to start network on electrical junction. आप लोगों को अगर मुझसे नेटवर्क पढ़ना है लाइव तो जंक्शन के 10,000 सब्सक्राइबर करवाइए। मैंने तो बेटा तैयारी स्टार्ट कर दी है कंटेंट की बेस्ट पॉसिबल मैनर में, अब आपको तैयारी करनी है 10,000 सब्सक्राइबर्स की। तो फैला दो एकदम कि अंकित सर का नेटवर्क आने वाला है 10,000 सब्सक्राइबर पहुंचते ही। अब चलो इसी बात पे आंसर भी दे दो यार, क्या कर रहे हो? आउटपुट एसी लाइन वोल्टेज बतानी है डीसी सोर्स सेम रखते हुए। AC line voltage for the same DC source. चलिए कम ऑन एवरीबॉडी, बताओ भाई। देखें, देखो इसने बोला है थ्री फेज फुल कन्वर्टर से बैटरी को चार्ज किया, चार्जिंग करंट इतना था, लाइन वोल्टेज इतनी थी। अब हमने डीसी से एसी में पावर ले जाने के लिए अल्फा को कर दिया है 160 डिग्री, ठीक है। अब हम वी नॉट अगर निकाल लें, आपको पता है ना बैटरी उल्टी करके यानी माइनस ई करके करा जाता है सॉल्व। अब यहां बैटरी कितनी है यार, 100 वोल्ट की बैटरी है, करंट आपको 12 एम्पियर ही रखना है, ठीक है, और रेजिस्टेंस है 0.25, तो बेटा ये हो गया 3, तो माइनस नाइन्टी सेवन। अब क्या ही बचा, लो आपको अल्फा भी दे ही रखा है। देखो ना कितने फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। एक्चुअल में थ्री फेज के अंदर बेटा यही खासियत है कि आपको ना ज्यादातर क्वेश्चन फॉर्मूला बेस्ड मिलेंगे।
ये आ रहा है 108.097, लेकिन आपको पता है ना कभी भी मैक्सिमम वोल्टेज आंसर में नहीं देते, हमेशा क्या देते हैं, आरएमएस। तो इसको रूट टू से डिवाइड कर दो, 76.436 वोल्ट। तो answer is D, answer is D. Clear है? डी आ गया। सिंपल सा तो क्वेश्चन है। श्रेय ने सबसे पहले सबसे आंसर सही दिया है, लाइन वोल्टेज लिया है तो अरे तो रूट तो मैक्सिमम के लिए लेते हैं ना यार, आरएमएस से मैक्सिमम में जाने के लिए। लाइन और फेज से उसका कोई मतलब थोड़ी ना है अरिंदम। लाइन और फेज का तो रूट थ्री का रिलेशन है, रूट टू किसका है, आरएमएस और पीक वैल्यू का। ठीक है, चल अगला आ जाओ। उसी टाइप का क्वेश्चन है, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। आज तो आपकी इन्वर्टर की अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि जितने देखो लाइन कम्यूटेटेड इन्वर्टर के लगाओगे ना, इसमें रेक्टिफायर का पोर्शन तो यूज होता ही होता है, बट साथ साथ आपका दिमाग थोड़ा सा और खुल जाता है। ठीक है, thank you Aravindhan, Aravindhan Gandhi, I hope I am taking your name the right way. Arindam कह रहे हैं सर नींद बहुत आती है, एनर्जी के लिए क्या खाएं? बेटा कम खाओगे कम नींद आएगी, खाने से नींद नहीं जाएगी, कम खाने से नींद जाएगी। ठीक है, जैसे आदमी भूखा होता है तो फिर क-, सो थोड़ी पाता है, सिंपल सी बात है। और पानी वगैरह ज्यादा पीते रहा करो, अक्सर पानी पीते रहा करो। और अगर नींद भगाने के लिए देखो कॉफी वगैरह पियोगे ना, तो ये तो मैंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में एक्सपेरिमेंट किया है कि चाय कॉफी पीने से नींद जाने की जगह ना मुझे तो और तेज आ जाती है। हाँ बेटा, अब ये तो कोइंसिडेंस है, अरिंदम की बर्थडे भी वन और रैंक भी वन, तो ये तो कोइंसिडेंस है। गर्म पानी नहीं, ठंडा पानी से ज्यादा नींद भागती है। गर्म पानी तो एक कंफर्ट जोन में ले जाता है आपको, बढ़िया मजा आ जाता है पी के सर्दियों में। गुरजीत बेटा, मैंने ये थोड़ी बोला है कि भूखे रहना है, मैंने बोला है कम खाना है, मैंने भूखे रहने को नहीं बोला। वो तो मुझे ही पता है तुम लोगों का फिनो, अ, एक तरह से क्या है, तुम लोगों का मोटो क्या है कि पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा, है ना, ऐसा ही है हिसाब किताब। अब इसका आंसर दोगे कि गप्पे ही मारते रहोगे? Thank you Keshav. देखो इसने बोला है थ्री फेज ब्रिज कन्वर्टर का यूज करके बैटरी से हम पावर भेज रहे हैं पावर सिस्टम में, यानी पावर ऐसे जा रही है, तो ऑब्वियसली ये क्या है, केवीए रेटिंग ऑफ ट्रांसफॉर्मर पूछ रहा है। तो देखो सबसे पहले मैं क्या कहता हूं, आप कहोगे सर ऐसा कैसे, V naught plus E by R क्यों किया? यह भी मैं आपको बताता हूं। देखो जब पावर उल्टा जा रही है बेटा तो आप बैटरी अपोजिट लगाओगे ना, तो ये होता है वी नॉट, ये होता है आई नॉट और ये होता है ई। और मैंने बताया था ना एवरेज में इंडक्टर का तो कोई रोल नहीं होता क्योंकि एवरेज के लिए इंडक्टर शॉर्ट हो जाता है। अब यहां पे आप क्या जानते हो कि since alpha is greater than 90 degree for line commutated inverter V naught is negative. तो अगर बेटा मैं आपसे कहूं आई नॉट की मैक्सिमम वैल्यू बताओ, आई नॉट की मैक्सिमम वैल्यू बताओ, तो आप कहेंगे V naught max plus E by R. अब वी नॉट मैक्स क्या होगा? ये होगा जीरो प्लस ई। ई कितना है यार? ई है बेटा आपका कितना बताया, 400, और आर बताया है 10, तो ये आ गया 40 एम्पियर। लेकिन मेरे भाई ट्रांसफॉर्मर सोर्स की तरफ है, ट्रांसफॉर्मर सोर्स की तरफ है, तो आप सप्लाई आरएमएस करंट अगर निकालना चाहते हो, अभी मैंने फॉर्मूला लिखवाया था I naught root two by three. तो अब यहां से सप्लाई आरएमएस आ गया। अब एपरेंट पावर कितनी होगी थ्री फेज की, root three V I. V आपको कैसे पता, 400 ये लिखा, ठीक है, तो ये आ गया सोलह सौ, सोलह हजार रूट दो, ये बन गया, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने क्या किया, आई नॉट की मैक्सिमम वैल्यू निकाली, आई नॉट की वैल्यू से सप्लाई करंट की वैल्यू निकाली और उससे क्या निकाल दिया, एपरेंट पावर या केवीए रेटिंग। केवीए रेटिंग हमने डिराइव कर लिया। चलो next question, a three phase bridge converter motor को सप्लाई कर रहा है, पावर फैक्टर बताना है बेटा at half the rated speed, power factor बताना है हमें। तो मैंने आपको पावर फैक्टर का भी फॉर्मूला बताया है, G into F D F, G into F D F बता रखा है, बट बेटा एफ डी एफ के लिए आपको अल्फा चाहिए, तो यहां पे ये निकालो कि हाफ रेटेड स्पीड पे अल्फा कितना होगा, हाफ रेटेड स्पीड पे अल्फा कितना होगा। सौरभ बेटा अगर कोई quantity less than equal to zero है तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी बताओ। अगर मैं कह रहा हूं कोई वैल्यू जीरो या जीरो से छोटी है तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हुई?
जैनिक बेटा क्वेश्चन क्लियर, कॉन्सेप्ट क्लियर तब माना जाता है जब उसका क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। सिर्फ मेरी बात सुन के समझ आ गई, ये तो जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं सबके साथ हो रहा है, जितने शब्द बोल रहा हूं, जितनी बातें बता रहा हूं वो क्लियर हो रही हैं, लेकिन उसे कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं कहते। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी तब कहते हैं जब आप उसका क्वेश्चन लगा पाओ, ठीक है। और क्वेश्चन पे ये फोकस करो कि जब मेरा सेशन अटेंड कर लेते हो उसके बाद कुछ क्वेश्चंस को लेके बैठा करो, क्वेश्चंस को लेके बैठो और वो बनने लगे अगर मेरे सेशन के बाद, तब ये मैं मानूँगा कि आपके दिमाग में बात घुसी है, ठीक है। तो यहाँ मैं क्वेश्चन क्यों करा रहा हूँ, कराने के लिए तो मैं कॉन्सेप्ट बता के छोड़ सकता हूँ ना, मैं आपको शो कर रहा हूँ कि जो बातें मैंने बताई हैं उनको क्वेश्चन में कैसे इंप्लीमेंट करना है, ये चीज मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। वरना देखो मैक्सिमम जनता कॉन्सेप्ट ही पढ़ाती है यार, क्वेश्चन कौन ही कितने लगवा रहा है बताओ। कॉन्सेप्ट पढ़ाना इजी है, आपको भी ज्यादा मजा आता है, आप लोग एंजॉय करते हो, बढ़िया। आया किसी का आंसर? वैसे ना इस टाइप का क्वेश्चन gate में आएगा नहीं, ये ड्राइव से है, ड्राइव हट चुका है। चलो मैं बनवाता हूँ। देखो इसमें क्या बोला है, separately excited neglecting the losses the power factor at half the rated speed. तो बेटा जब इसने बोल दिया नेग्लेक्ट लॉसेस, तो आर ए हो गया जीरो, तो ईएमएफ हो गया वीटी के बराबर, और सेपरेटली एक्साइटेड है तो इसका फ्लक्स हो गया कांस्टेंट। क्या हो गया? Phi is constant. अगर बेटा फाई कांस्टेंट है तो आप तो जानते हो ना speed is proportional to EMF by flux, तो it is proportional to VT by flux, और फ्लक्स कांस्टेंट है तो वीटी। तो मैं कहता हूँ एट 440 वोल्ट जो आपको दिया है पहला रेटिंग, स्पीड इज 1500 आरपीएम। अब स्पीड जब आधी होगी यानी 750 आरपीएम होगी तो वोल्टेज भी कितनी होनी चाहिए फिर 220। आधी स्पीड पे आधी वोल्टेज, अभी तो हमने बोला speed is proportional to voltage. अब बेटा अगर ये मिल गया ना हमें 220, तो हम यहाँ से अल्फा निकाल देंगे, 3 इंटू फोर फोर्टी रूट टू, ठीक है, रिपल फ्री करंट दिया है ना, तो यहाँ से कॉस अल्फा निकाल लो, point three seven zero two.
तो पॉइंट थ्री फाइव थ्री आ रहा है यार, पॉइंट थ्री फाइव थ्री फाइव, ठीक है। तो यार ए, अब देखो बहुत सारे लोग गलती भी कर सकते थे, पॉइंट थ्री सेवन वाला बी लगा सकते थे, लेकिन आपको क्या करना था, आपको जी इंटू एफ डी एफ करना था। एफ डी एफ आपका पॉइंट थ्री सेवन आया था, ठीक है। अब आ गए भाई हम सेमी कन्वर्टर पे। अब सेमी कन्वर्टर में क्या होता है बेटा, छह की छह डिवाइसेस एस सी आर नहीं होती। साढ़े सात सौ कैसे आया, देखो ना ये लिखा, ठीक है, हाफ द रेटेड स्पीड। चलो अब देखो यहां छह की छह डिवाइसेस बेटा एससीआर नहीं होती, तीन एससीआर हैं और तीन क्या हैं, डायोड्स हैं। अब यहां ना ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है जो कि मैं आपको याद करने के लिए बोल दूं। Sir as you said when voltage increase current decrease, मैंने ऐसा कब बोला कि वोल्टेज बढ़ने से करंट घटता है? बेटा वो तब होता है जब पावर कांस्टेंट होती है। जब पावर कांस्टेंट होती है तब हम ये कहते हैं कि वोल्टेज बढ़ेगी तो करंट गिरेगा। ऐसा नहीं है कि हर बार ऐसा होगा। ऐसा तो रेजिस्टेंस ले लो, वी और आई प्रोपोर्शनल है। अब बात को सुनो, यहां ना ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है जो कि मैं कह दूं भाई वी ए बी आता है 60 प्लस अल्फा से 120 प्लस अल्फा। तो यानी यहां अगर बेटा कभी भी वेवफॉर्म बनानी है ना तो यहां कंडक्शन ही देखना पड़ेगा। यहां क्या देखना पड़ेगा आपको, कंडक्शन देखना पड़ेगा, और उसके हिसाब से आपको पता चलेगा कौन सा ग्राफ बनने वाला है, कौन सी वेवफॉर्म। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, टी वन आता है 60 प्लस अल्फा से 180 प्लस अल्फा, ठीक है। यहां से टी थ्री आता है 180 प्लस अल्फा से 300 प्लस अल्फा, और टी फाइव आता है 300 प्लस अल्फा से 420 प्लस अल्फा। अब बात है नीचे डायोड्स। अब देखो डायोड्स में तो अल्फा का कोई रोल ही नहीं होता, डायोड्स में तो अल्फा का कोई रोल नहीं होता। तो डी फोर कहां से कहां तक आता है, जस्ट अ मिनट, ये आता है 240 से 360, ठीक है। डी सिक्स कहां आता है, डी सिक्स आएगा 0 से 120, और डी टू आएगा 120 से 240।
ठीक है, तो यहाँ अल्फा नहीं होता। यानी अब आपको अगर मान लो अल्फा मैं क्वेश्चन में दे दूँ सपोज 60 डिग्री, तो आप क्या करोगे, आप ना पता लगा लोगे कौन कौन सी डिवाइस कब कब कंडक्ट कर रही है, और फिर डिवाइसेस के हिसाब से आप मुझे ये बता सकते हो कि सर आउटपुट पे क्या वोल्टेज आने वाली है। जैसे एज एन एग्जांपल ले लें, मान लो T1 और D6 conduct करें, T1 का मतलब है A, D6 का मतलब है B, तो आप कहोगे आउटपुट पे आएगा VAB। ऐसे ही T1 और D2 अगर कंडक्ट करें, T1 का मतलब A, D2 का मतलब C, तब आप कहोगे VAC, इस टाइप से। बात मेरी क्लियर हो रही है? तो डिपेंडिंग अपॉन कौन सी डिवाइस बेटा कब कंडक्ट कर रही है, आप ये बता सकते हो आउटपुट पे क्या वोल्टेज आने वाली है। तो देखो मैंने यहाँ पे दिखाया भी है एक एग्जाम्पल, अल्फा इक्वल टू जीरो का एग्जाम्पल लिया है। अल्फा इक्वल टू जीरो पे तो आप ये समझ ही गए होगे कि एससीआर किसकी तरह बिहेव करता है, डायोड की तरह। तो ग्राफ कैसा बनेगा, अनकंट्रोल्ड जैसा, अनकंट्रोल्ड जैसा। तो यहाँ ना 360 तक 6 पल्स आ जाती हैं, देखो 1 2 3 4 5 6, तो ये क्या हो गया, 6 पल्स कन्वर्टर। लेकिन बेटा यहाँ ना एक बात याद रखने वाली है, यहाँ एक बात याद रखने वाली है कि whenever alpha is greater than zero it becomes a three pulse converter. जितने भी टीचर पीएस भीमरा से पढ़ाते हैं वो ये बात आपको गलत बताएँगे, वो कहेंगे कि बेटा 60 डिग्री तक 3 पल्स और 60, सॉरी 60 डिग्री तक 6 पल्स और 60 के आगे 3 पल्स, ऐसा पीएस भीमरा में लिखा है। लेकिन ये बात सरासर गलत है। एनपीटीएल के नोट्स अगर आप चेक करोगे तो वहाँ पे आपको एक चीज समझाई गई है, अल्फा 0 से आगे क्या हो जाता है, 3 पल्स कन्वर्टर, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, ये 6 की 6 पल्स एक जैसी नहीं बनती, या ये कह लो आउटपुट का ग्राफ एक साइकिल में 3 बार रिपीट होता है, तो क्या बोला जाएगा उसे, 3 पल्स। क्या बोला जाएगा उसे, 3 पल्स। आउटपुट का ग्राफ अगर एक साइकिल में 3 बार दोहराया जाए then it is a 3 pulse converter. ठीक है, अब यहाँ देखो मैं आपको बता देता हूँ याद क्या-क्या रखना है। यहाँ ना आपका क्वेश्चन अगर कभी आया तो बेटा फॉर्मूला बेस्ड आएगा, या चलो एक काम करते हैं, ठीक है, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ ना मैं आपको एक बढ़िया तरीके से लिखाता हूँ, फुल कन्वर्टर, सेमी कन्वर्टर। देखना अब यहां वी नॉट आपने निकाला, मैंने बताया था फुल से सेमी में कैसे जाते हैं, डिवाइड बाय टू, और मैंने बोला था कॉस अल्फा की जगह, ये बताया था ना सिंगल फेज में भी, तो वही चीज यहां होगी। ठीक है, लो जी ये बात बन गई। अब इसके बाद मैंने आपको क्या लिखवाया, ये लिखवाया। यहां पे ना देखो आईएस के अंदर दो फॉर्मूले आ जाते हैं, ये 60 डिग्री तक चलता है और फिर सिंगल फेज सेमी कन्वर्टर वाला 60 के आगे चलता है। तो ये एक चीज है जो थोड़ी सी दिक्कत आएगी याद करने में, बट याद करना पड़ेगा। आई एस वन का मैंने कैसे जुगाड़ बताया बताओ, मैंने बोला सिंगल फेज वाला ले लो और साथ में क्या ले लो, cos pi by six. Three phase में, सॉरी सेमी कन्वर्टर में आपको क्या करना पड़ता है, ये मैंने आपको सिंगल फेज में भी बोला था कि आई एस वन निकालते हुए कॉस अल्फा बाय टू का एडिशनल मल्टीप्लीकेशन होता है। ठीक है, ये देखो जो आप सिंगल फेज फुल से सेमी गए थे ना, वही तरीका है थ्री फेज फुल से सेमी जाने का भी। मैंने बोला था फुल में कॉस अल्फा आता है तो सेमी में आता है कॉस अल्फा बाय टू। इसके बाहर बेटा कहीं से कोई सवाल नहीं बनने वाला आपका, कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा कहीं से भी, बस आपको इतना याद रखना है। दिग्विजय देखो, अगर कोई स्विच डैमेज हो गया बेटा तो उससे पिछले वाला जो कंडक्ट कर रहा था वही उसकी जगह कंडक्ट करेगा, ताकि लोड में कॉन्टिन्यूअस करंट बना रहे। और अगर, और अगर मेरे बच्चे रेजिस्टिव लोड है तो फिर वो वाला फेज ही उड़ जाएगा, वो वाला कंडक्शन ही गायब हो जाएगा। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन है, which of the following is a valid waveform for source current in a three phase semi converter for alpha equal to 100। इसमें यह ध्यान देना यार, अल्फा 100 का मतलब है कि यहां पे, यहां पे बेटा ये आपका सेकंड वाला केस हो गया, 60 से बड़े वाला, 60 से बड़े वाला केस हो गया। तो बताओ कौन सी वेवफॉर्म आएगी अगर अल्फा 100 है?
बिल्कुल तुषार, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंटेशन और प्रोसेस कंट्रोल भी कराएंगे, लेकिन नेक्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, नेक्स्ट ईयर के लिए कराएंगे। जल्दी बताओ यार, मुझे तो आंसर दिख रहा है यहां पे। कम ऑन एवरीबॉडी। तो इसका आंसर आएगा बेटा सी। कैसे सर? देखो मैंने अभी आपको टी वन बताया ना, तो इस लॉजिक से अगर आप जाओगे तो ये बनेगा 160 से 280। अब अगर डायोड्स की बात करो तो डी फोर था 240 से 360 और डी सिक्स था 0 से 120 और डी टू था। अब मेरी बात पे ध्यान देना यार कि 240 से 280, 240 से 280 ना बेटा टी वन और टी फोर, अ, डी फोर दोनों आ गए, ये दोनों एक ही ब्रांच में थे ना, ध्यान दो, टी वन और डी फोर ये दोनों एक ही ब्रांच में थे। जब दोनों आ गए तो क्या बन गया, फ्री व्हीलिंग एक्शन बन गया। यहां पे क्या हो गया, फ्री व्हीलिंग हो गया। जब बेटा फ्री व्हीलिंग हो गया ना तो कौन कंडक्ट करेगा आपका, तब कंडक्ट करता है फ्री व्हीलिंग डायोड। तब कौन कंडक्ट करता है, फ्री व्हीलिंग डायोड। तो इसीलिए, इसीलिए बेटा ये वाले में कौन कंडक्ट कर रहा है, फ्री व्हीलिंग डायोड। तो जब भी एक फेज के, जब भी एक फेज के दोनों डिवाइसेस ओवरलैप कर जाएं, जब भी एक फेज के दोनों डिवाइसेस ओवरलैप कर जाएं बेटा, तब कौन कंडक्ट कर जाता है, फ्री व्हीलिंग डायोड। तुषार बेटा ये तो मुझे चेक करके बताना पड़ेगा, आप एक बार मुझे टेलीग्राम पे पिंग करना, I will check it and tell you. अब यार Source Inductance पे आ जाते हैं बेटा। Source Inductance पे देखो, Source Inductance के अंदर क्या होता है कि due to inductance connected with the source the supply current can not change instantly, यानी सप्लाई में स्क्वायर वेव जैसा ग्राफ नहीं आ सकता। रीजन बीइंग कि inductance can not allow the current to change suddenly, current to change suddenly. तो इसीलिए देखो जब हम वन पल्स कन्वर्टर की बात करते हैं तो अब आप यहां पे ये देखिए कि ये जो पोर्शन है ना ग्राफ का, ये देखो ये बेटा ग्रेजुअली ग्रेजुअली बढ़ रहा है और दूसरा करंट ग्रेजुअली कम हो रहा है। तो इस दौरान, इस दौरान हम इसे कहते हैं ओवरलैप। क्या कहते हैं? ओवरलैप। जहां पे दोनों का करंट आ रहा है, जहां दोनों कंडक्ट कर रहे हैं, करना एक को चाहिए, लेकिन बेटा अगर दोनों कर रहे हैं तो that is called as overlap. तो इसके अंदर आपको क्या याद रखना है, देखो वी नॉट वैसे कितना आता, ये आता विदाउट ओवरलैप, विदाउट ओवरलैप। आप कहोगे सर ये कैसे किया, क्योंकि बेटा देखो ये जो थायरिस्टर है ना, ये अल्फा से 180 तक कंडक्ट करता, मैंने ऐसे किया, 180 के आगे क्या आ जाता, फ्री व्हीलिंग एक्शन। लेकिन ड्यू टू ओवरलैप यहां पे कितना चेंज आता है, F L S I naught. तो वी नॉट क्या हो जाता है यार, V M by two pi one plus cos alpha, ये आ जाता है। ठीक है, ये आ जाता है, इतना एक्स्ट्रा ड्रॉप आ जाता है F L S I naught. ये कैसे याद करना है ये भी बताऊंगा। तो देखो एक तो ना आपको ये याद करना है यार, अब दूसरी चीज ना आप आई नॉट की इक्वेशन याद करेंगे, ये, ये दो इक्वेशन से ना सारे सवाल बन सकते हैं। यहां पे म्यू का मतलब होता है ओवरलैप एंगल और एल एस क्या है बेटा, एल एस है ये Source Inductance. एल एस क्या है, Source Inductance. अब मेरे बच्चे देखो इसको याद कैसे करोगे, हम ऐसे याद करते हैं कि drop is equal to N F L S I naught where N is number of S C R. क्या है N? Number of S C R. अब देखो जब ये टू पल्स कन्वर्टर आ गया, अब जल्दी से बताओ क्या होगा, ठीक है जल्दी से बताओ क्या होगा अगर ये टू पल्स कन्वर्टर आ गया। कितने थायरिस्टर हैं? चार। कितने थायरिस्टर हैं? चार। Four F L S I naught, four F L S I naught, चार थायरिस्टर है ना।
गुरजीत बेटा आइकॉनिक वाले बच्चों से मेरा हर दो हफ्ते में इंटरेक्शन होता है, बट पर्सनल कोच कुछ gate और ईएससी रैंकर्स रहते हैं जिनका जॉब ही सिर्फ आपको गाइड करने का है। क्योंकि देखो अगर मैं सारा दिन अवेलेबल हो गया गाइड करने के लिए तो बेटा मैं लेक्चर तो ले नहीं पाऊंगा, ये भी समझो। तो मेरा हर टू वीक्स में आप लोगों के साथ इंटरेक्शन रहता है, जहां मैं आपके जितने भी क्वेरीज हैं related to preparation, related to motivation, strategy, मैं सब चीजें आपकी आंसर करता हूं। ठीक है, हर दो हफ्ते में मेरा एक अलग सेशन कंडक्ट कराया जाता है। अब देखो यहां पे वी नॉट क्या हो जाएगा फिर यार, आपको पता है पहले क्या आता था, two V M by pi cos alpha, अब उसमें इतना ड्रॉप आ जाएगा, ठीक है, four F L S I naught, और आई नॉट में बस एक चेंज आता है यहां वी एम बाय, एक सेकेंड, यहां ओमेगा एल एस आता है, टू नहीं आता, ये ओमेगा एल एस होता है, टू वाला यहां पे आता है, टू ओमेगा एल एस, हाँ ठीक है, cos alpha minus cos alpha plus mu. अब देखो यहां पे भी तो मैंने यही दिखाया, देखो जो सोर्स वाला करंट है, सोर्स वाला करंट ट्रेपेजॉइडल हो गया स्क्वायर की जगह, यानी उसे बढ़ने में और उसे गिरने में यार टाइम लग रहा है, उसको ऊपर जाने में भी टाइम लग रहा है, नीचे आने में भी टाइम लग रहा है। और बेटा यहां पे जो आपका एफ डी एफ पहले कॉस अल्फा होता था, अब आपका एफ डी एफ होता है cos alpha plus mu by two, cos alpha plus mu by two. ये zero crossing alpha plus mu by two पे है ना, तो यही आपका एफ डी एफ बनता है cos of alpha plus mu by two. अब यहां पे देखो क्या है, shape of source current is trapezoidal, और आपका एफ डी एफ क्या बन रहा है भाई, cos alpha plus mu by two, ये लिखा, ठीक है। Due to source inductance, transition between a pair of thyristors is not instantaneous. यानी T1 T2 से T3 T4 पे स्विचिंग सडनली नहीं होगी। ऐसा नहीं होगा अभी T1 T2 conduct कर रहे हैं और अगले ही मोमेंट कौन आ गया T3 T4। इनके बीच में थोड़ा सा ओवरलैपिंग आ जाती है, यानी एक पेयर धीरे-धीरे बंद होता है और दूसरा धीरे-धीरे स्टार्ट होता है, तो कुछ समय के लिए दोनों एक साथ काम करते हैं, and that is called as overlapping. इसी को बेटा ओवरलैपिंग कहा जाता है, ठीक है। और उस पीरियड के अंदर वी नॉट आता है जीरो, वी नॉट आता है जीरो। तो देखो जब लोड रेजिस्टिव होता है तो करंट साइनोसोइडल, लोड जब हाईली इंडक्टिव है और Source Inductance नहीं है तो स्क्वायर वेव, जब Source Inductance भी आ जाए तब ट्रेपेजॉइडल। तो देखो रेजिस्टिव में तो आप जानते हो ना वी नॉट आई नॉट का ग्राफ सेम बनता है। फिर मैंने हाईली इंडक्टिव में भी दिखाया स्क्वायर वेव और क्वाजी स्क्वायर वेव आती है, लेकिन जब Source Inductance आ जाए तो वो सडन चेंज नहीं होता, वो ग्रेजुअल होता है, तो दैट बिकम्स ट्रेपेजॉइडल।
अब यहाँ पे यार एक टर्म डिफाइन करते हैं इंडक्टिव वोल्टेज रेगुलेशन। ये क्या होता है कि भाई Source Inductance के कारण कितना वोल्टेज में चेंज आया divided by the voltage at alpha equal to zero. यानी मैं यहाँ पे ये कहूँगा delta V naught by V naught alpha equal to zero. जैसे देखो टू पल्स कन्वर्टर के अंदर अगर देखें तो क्या हुआ था, चेंज कितना आया था, four F L S I naught, और we not alpha zero पे कितना होता है, two V M by pi. ये हो जाता है inductive voltage regulation. Simple. Impact of overlapping on output voltage, देखो मैंने बताया ओवरलैपिंग के अंदर we not zero होता है तो एवरेज आउटपुट गिर तो रहा है। देखो मैं दो तीन बार लिखवा चुका, ड्रॉप लिखवाया ना, ये दिख रहा है दिग्विजय सब्ट्रैक्शन में आ रहा है तो we not गिर तो रहा है। नितिन करंट हाई और लो की बात नहीं है बेटा, बात है करंट का चेंज सडन नहीं हो सकता whenever there is a source inductance. ठीक है, अब आ जाते हैं सिक्स पल्स कन्वर्टर यानी Three Phase Rectifier. अब बेटा यहाँ कितने थायरिस्टर हैं, यहाँ है सिक्स एस सी आर, तो ड्रॉप कितना होगा आपका सर, ये होगा six F L S I naught, six F L S I naught. तो देखो यही है three V M L by pi cos alpha, three omega L S by pi I naught, क्योंकि ओमेगा टू पाई एफ है ना, तो ये term six F L S I naught ही बन जाएगी। और ये आई नॉट का एक्सप्रेशन, जैसा मैंने बताया बस दो एक्सप्रेशन याद कर लो यार, जिंदगी आसान हो जाएगी। सिर्फ दो एक्सप्रेशन याद करने, एक आई नॉट का और एक we not के अंदर कितना ड्रॉप आ रहा है। क्लियर है? चलो इसका क्वेश्चन देखो। The figure shows an uncontrolled diode bridge rectifier. The load draws a current of I naught equal to 14. What is the conduction angle of D1 in degree? तो बेटा यहाँ पे ना अगर कंडक्शन एंगल की बात कर रहा है तो बिना Source Inductance के क्या होता, D1 D2 conduct करते 180 में और D3 D4 conduct करते बाकी के 180 में, लेकिन Source Inductance से इनके बीच में ओवरलैपिंग भी आएगी, तो ये कितना कितना कंडक्ट करेंगे अब 180 प्लस म्यू, कितना 180 प्लस म्यू, तो आपको म्यू निकालना है। समझ आई मेरी बात? बिना Source Inductance के दोनों दोनों पेयर 180 180 के लिए कंडक्ट करते, लेकिन Source Inductance के कारण ओवरलैप आएगा and they will be conducting for 180 plus mu. चलिए, और ये क्वेश्चंस ना Source Inductance के बहुत रिसेंटली gate exam में पूछे गए हैं, तो इस टॉपिक को बेटा लाइटली मत लेना।
चलो जल्दी से बनाओ भाई, इतना टाइम नहीं लगेगा, बहुत छोटा क्वेश्चन है, बहुत छोटा क्वेश्चन है। अब तो मैंने आपको बता भी दिया, बस आपको म्यू निकालना है। एक बार म्यू आ गया आपका आंसर आ जाएगा। और कल बेटा हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं चॉपर। कल मैं आपको buck converter, boost converter, buck boost, ये कल की कल मैं आपके खत्म करा दूँगा, ठीक है। ये तीनों तरह के कन्वर्टर मैं आपके कल ओवर करा दूँगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और फिर उसके बाद क्या करेंगे, कम्यूटेशन बचेगा और इन्वर्टर बचेगा। तीन क्लासेस हैं हमारे पास, खूब आराम से निपटा लेंगे सिलेबस। और इससे कंसाइज वे में ना, इससे शॉर्ट वे में बेटा आपको power electronics कहीं नहीं मिल सकता। I can guarantee कोई इतने कम टाइम में पढ़ा ही नहीं सकता। जब हमने मशीन का Crash Course किया था तो हमने 28 घंटे में पूरा मशीन खींचा था विद क्वेश्चन। ड्राइव्स वगैरह GATE के सिलेबस में नहीं है। चलो देखें एक बार। आई नॉट की इक्वेशन मैंने आपको बता रखी है ना, लेकिन यहाँ तो डायोड है ना, तो कॉस अल्फा तो होगा नहीं, अल्फा जीरो होगा, अल्फा जीरो होगा। तो ये 14 एम्पियर दे रखा है, 2 ओमेगा हुआ 200 पाई, एल एस हुआ 0.01। तो देखो यहाँ से म्यू आ जाएगा। मैंने बताया ना, एक तो वी नॉट की इक्वेशन याद करो और एक आई नॉट की। ये आया 44.17। तो डायोड का कंडक्शन जो कि जनरली 180 डिग्री चलता, अब ये चलेगा 224.17, ठीक है, 180 प्लस अल्फा। अगला बताओ भाई, अगला बताओ जल्दी से। Which of the following statements is not correct? Source inductance reduces average output voltage. एक काम करो, आप ट्रू और फॉल्स बताते चलो। बिल्कुल गजेंद्र, ईएमएफटी का Crash Course भी होगा इलेक्ट्रिकल के लिए, साकेत सर लेने वाले हैं। चलो, source inductance reduces average output voltage, true और फॉल्स? Source Inductance से एवरेज आउटपुट बेटा कम होता है, जल्दी बताएँ ट्रू या फॉल्स? ट्रू, तो ये तो ट्रू है। Source inductance limits the maximum firing angle. अब ये आप नहीं बता पाओगे, मैं बताता हूँ। देखो क्या होता है, जैसे अगर टू पल्स कन्वर्टर की बात करें तो आइडियली T1 का कंडक्शन चलता था अल्फा से pi plus alpha, but with source inductance, source inductance से इसका कंडक्शन थोड़ा आगे तक जाएगा, एकदम से बंद नहीं हो पाएगा ना। तो सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या हुआ यार, next forward biasing minus extinction by omega. अब circuit turn off time must be greater than equal to T Q, तो alpha must be less than equal to pi minus omega, ठीक है। तो अल्फा मैक्स, ये जो वैल्यू है ना, ये अल्फा मैक्स हो गया, ये म्यू की वजह से कम हो गया ना, ये म्यू की वजह से कम हो गया, तो ये भी ट्रू है। समझ आई मेरी बात? क्योंकि यहाँ पे maximum value of firing angle reduce हो गई, फंडामेंटल डिस्प्लेसमेंट फैक्टर रिड्यूसेस, सही बात है, क्योंकि देखो ये हो जाता है cos alpha plus mu by two. Distortion factor reduces, ये गलत है, डिस्टॉर्शन फैक्टर इंक्रीजेस, क्योंकि trapezoidal wave, trapezoidal wave has less harmonics than square wave, ठीक है, has less harmonics than square wave. तो यानी आंसर क्या हो गया, डी। तो आंसर इज योर डी। समझ आया? क्योंकि देखो डिस्टॉर्शन फैक्टर वन के उतना करीब होता है जितने कम आपके हार्मोनिक्स होते हैं, जितने कम हार्मोनिक्स उतना ज्यादा डिस्टॉर्शन फैक्टर। अगला देखो भाई, a three phase controlled bridge converter is fed with 500 sine omega t, source inductance, firing angle, overlap angle, DC load current पूछा है। बहुत इजी है, आउटपुट करंट का फॉर्मूला बन लगा दो बस, आपको आई नॉट का फॉर्मूला लगाना है बेटा। कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से बनाएँगे सब लोग ये वाला क्वेश्चन। चलिए चलिए चलिए, कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से बनाइए बेटा। आया किसी का आंसर? देखें, थ्री फेज कन्वर्टर है, अभी लिखवाया ये फॉर्मूला। तो देखो आई नॉट हमसे पूछा गया है, वी एम एल है भैया 500 साइन ओमेगा टी, तो 500 हो गया। Source Inductance है 10 मिली हेनरी, अल्फा है 30, म्यू है 10, 7.956 एम्पियर ए खत्म है ना, कितना इजी सा क्वेश्चन। अगला देखो यार, आउटपुट वोल्टेज बताया 175 volt at no load, output current 10 ampere, mu बताया है 6 degree. Calculate source inductance, calculate source inductance. No load का मतलब क्या है यार, I naught zero, I naught zero पे आउटपुट वोल्टेज बताया है। अब समझ जाओ क्या सिग्निफिकेंस है नो लोड का, नो लोड का क्या सिग्निफिकेंस है अब आप ये समझ जाओ, क्योंकि आई नॉट जीरो पे आपका आउटपुट वोल्टेज दे रखा है। क्वेश्चन ये भी बहुत सिंपल है, बस थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको कॉम्प्रिहेंड करना पड़ेगा ये क्या पूछना चाह रहा है। चलो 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 जल्दी से बना दो यार, कम ऑन एवरीबॉडी। जैनिक बेटा ये किस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, इस वाले का या पिछले का? क्योंकि पिछले का तो मैं देख रहा हूं मनुराज, विपिन, रजनीश, अनुपम, सबका ए आया है। चलिए भाई जल्दी से आंसर निकालिए इसका, एलएस बताना है बेटा आपको। फिर पीछे के क्वेश्चन भी देखने हैं, हम लोग दो छोड़ के आए थे, Source Inductance के थे वो, वो भी देखने हैं। जल्दी से आंसर दोगे तो वो भी बता पाऊंगा। चलो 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 भाई, सिर्फ कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है यार, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना है।
गुरजीत कह रहे हैं डी। चलो मैं एक बार देखता हूं। देखो नो लोड पे वी नॉट कितना होगा यार, सिंपल है, ये होगा two V M by pi cos alpha, I naught is zero. तो ये ना डेटा इसलिए दिया है ताकि तुम अल्फा निकाल लो, वरना अल्फा कहां से निकालोगे। तो यहां से अल्फा कितना आएगा यार, 27.93। अब कुछ भी नहीं, अब आई नॉट की इक्वेशन लगा दो। आई नॉट की इक्वेशन बेटा ये है 10 एम्पियर, वी एम है 220 root two, two omega two hundred pi, L S हमें पता नहीं है, कॉस 27.93, म्यू 6 डिग्री बताया ना, तो 33.93। एक सेकेंड, 10 डिवाइडेड बाय, सॉरी उल्टा लेना है, 220 root two divided by 10 divided by 200 pi into cos 27.93 minus cos 33.93। यह आ गया एल एस 2.66 मिली हेनरी, ये बन गया। तो क्या आ गया, आंसर इज बी। बी आ गया ना, सिंपल है क्वेश्चन। ओके, अब देखो पीछे वाले सवाल पे चलते हैं हम लोग जो हम छोड़ करके आए थे। हाँ देखिए जरा इसमें क्या बोला है, a three phase fully controlled bridge converter is connected to a supply having a reactance and resistance. The converter is working in the inversion mode with a firing advance angle of 35 degree. ये जो एडवांस एंगल होता है ना, इसको गामा लिखते हैं बेटा, ये होता है 180 माइनस अल्फा। तो अल्फा कितना हो गया आपका, 145 डिग्री। अब इसने सोर्स में सिर्फ रिएक्टेंस या इंडक्टेंस नहीं, रेजिस्टेंस भी दिया है। तो एक बात को समझना, at a time two, two phases conduct. अब आप कहोगे सर ये क्या बोल रहे हो, देखो ये मैं ऐसा बोल रहा हूँ, जैसे मान लो एज एन एग्जाम्पल, ये अच्छा क्वेश्चन है देखना, as an example V naught is equal to V A B, that means A and B are conducting. तो यही मैंने बोला है कि एक समय पे दो फेज कंडक्ट करते हैं। अगर बेटा एक समय पे एप्टीट्यूड कहां से रिवाइज करेंगे, तो अभी हमारे अविनाश सर, अविनाश सर ले रहे हैं आपकी क्लास बेटा डेली 5 से 7, शाम को 5 से 7 एप्टीट्यूड की क्लास ले रहे हैं। तो बेटा इसीलिए drop due to resistance, drop due to resistance कितना आ जाएगा, टू I not are, ये आ जाएगा। ठीक है, तो अब मैं क्या कह रहा हूं, ये नो लोड वोल्टेज पूछ रहा है, माने आई नॉट इज जीरो, तो no drop due to R S और एल एस, कोई ड्रॉप नहीं होगा। तो क्या लोगे, three V M L by pi cos alpha. ठीक है, अल्फा कितना है भाई, 145 है, अल्फा है 145। पावर सिस्टम बेटा फेब से कंटिन्यू करूंगा उम्मीद बैच के बाद। ठीक है, उम्मीद बैच के बाद सबसे पहले आपका पावर सिस्टम कंटिन्यू करूंगा, प्रोटेक्शन से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो आंसर इज बी। अब देखो इसी का अगला पार्ट क्या था, what is the value of the EMF source connected at the load when the current is 80 ampere, thyristor drop is 1.5 volt. Thyristor drop is 1.5 volt. अब यहां पे एक चीज समझना, देखो दो रेजिस्टेंस आएंगे एक साथ, दो थायरिस्टर आएंगे और इंडक्टेंस का ड्रॉप होगा six F L S I naught. अब अगर आप ऐसा कर लें तो आपको पहली टर्म तो देखो पता ही है ना, पहली टर्म तो आपने अभी निकाली है 486.74, ठीक है, माइनस एट्टी एम्पियर है तो 160 minus three, six F L S I naught, six into fifty है क्या फ्रीक्वेंसी, चलो नहीं दे रखी, 50 हर्ट्ज माननी पड़ेगी। रिएक्टेंस दे रखा है ना, अच्छा देखो रिएक्टेंस दिया है, रिएक्टेंस कैसे लोगे, 2 पाई से मल्टीप्लाई डिवाइड करके, एफ एल एस होगा point two five by two pi, ठीक है, omega equal to two pi F, ऐसे मैंने लिया है, 2 पाई से मल्टीप्लाई कर लिया। थ्री फेज सेमी कन्वर्टर यार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन जो फॉर्मूले मैंने बताए हैं वो याद करके चले जाना। मैंने बताया तो है फुल कन्वर्टर से सेमी पे कैसे आते हैं, ये तो नहीं कहूंगा कि बहुत अच्छा चांस है उसके आने का, चांस तो थोड़ा कम ही है। अब देखो एनर्जी उल्टा फ्लो कर रही है ना, इसलिए minus E plus I naught R. अब बैटरी का क्या दिया है, बैटरी का कोई रेजिस्टेंस दिया है क्या, पिछले में दिया था कहीं पे, तो फिर यही लेना पड़ेगा यार, बट यहां पे तो कोई सा भी ऑप्शन मैच नहीं करेगा। यहां पे ना एक चीज मिसिंग है, ये डेटा मिसिंग है, ये अगर एक मिल जाएगा ना तो आप ई कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, आप ई कैलकुलेट कर सकते हो अगर ये डेटा आपको मिल जाता है तो। चेक कर लेना एक बार, मेरे हिसाब से इसके अंदर कुछ गड़बड़ी है क्वेश्चन के अंदर। 0.05 है रेजिस्टेंस, 0.25 है रिएक्टेंस, और ड्रॉप है थायरिस्टर का 1.5 वोल्ट। सौम्यदीप अगर मेरा आज वाला वीडियो भी देखोगे ना बेटा तो आपको समझ आ जाएगा कि आपको कहीं पे भी वेवफॉर्म बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer.
A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other.
Where you put your knowledge to test.
And battle it out with the best.
To bring out the best in you.
Unacademy Combat is the most competitive, gamified contest for GATE till date, with the best of the questions by best educators.
With detailed video solutions from top educators.
right after each contest.
Combat live with peers to get real-time rankings and win big.
Participate in every contest to improve your ratings.
Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now.